Hello everyone, welcome to shivi's classes. आज के video में मैं आपके लिए लेके आई हूँ nursery के बच्चों के लिए half yearly examination Hindi sample paper. Previous video में मैंने आपको क्लास nursery का इंग्लिश और मैथ्स का Half Yearly examination का sample paper provide किया हुआ है। तो अगर अभी तक आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको nursery क्लास की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप वो वीडियोस देख सकते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं 50 मार्क्स में मैंने ये पेपर प्रिपेयर किया है। इसमें वो सारे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे जो Half Yearly तक में nursery में बच्चों को पढ़ाए जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है खाली स्थान भरो। आठ मार्क्स में मैंने ये क्वेश्चन दिया हुआ है। यहाँ पे बच्चों को ये अ से लेके री तक के फिलअप करना है। Nursery में बच्चे अ से लेके री तक ही सीखते हैं, तो इस पेपर में आपको अ से री तक के ही क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। अब जैसे यहाँ पे अ से अनार लिखा है तो बच्चे यहाँ पे बड़ा अ से आम लिखेंगे, छोटी ई से इमली, बड़ी ई से ईख, छोटा उ से उल्लू, बड़ा उ से ऊन और री से ऋषि। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू है अक्षर से अक्षर मिलाओ। सेवन मार्क्स में ये क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ पे टोटल ये सेवन है इसलिए मैंने ये सेवन मार्क्स में दिया हुआ है। तो यहाँ पे जैसे अ लिखा है तो बच्चे यहाँ पे अ ढूंढेंगे कहाँ पे और उससे मैच कराएंगे। बड़ा अ से आम तो बड़ा अ से आम मैच कराएंगे। तो ये हो गया मैचिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है चित्र देखकर अक्षर लिखो। ये भी एट मार्क्स में मैंने लिखा है। एक क्वेश्चन टू मार्क्स का है। यहाँ पे चित्र बना हुआ है। अब जैसे ये अनार है तो बच्चे यहाँ पे अ लिखेंगे। अब यहाँ पे इमली की पिक्चर है तो छोटी से ई इमली, बड़ी ई से ईख और बड़ा उ से ऊन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है चित्र देखकर अक्षर मिलाओ। ये फोर मार्क्स में है। यहाँ पे सिर्फ चित्र देखकर सही अक्षर से मिलान करना है। अनार, अनार को छोटा से अनार से मैच कराएंगे, री से ऋषि, बड़ा उ से ऊन और बड़ा आ से आम। नेक्स्ट क्वेश्चन टू मार्क्स में है चित्र देखकर अक्षर पर गोला करो। यहाँ पे इमली है तो इमली पे गोला करेंगे, ईख की पिक्चर है तो ईख पे गोला करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है फाइव मार्क्स में अगला अक्षर लिखो। जैसे यहाँ पे छोटी ई से इमली है तो यहाँ बड़ी ई से ईख, अनार लिखा है अ से अनार, बड़ा आ से आम, बड़ा आ से आम है तो छोटी ई से इमली, बड़ा उ से ऊन लिखा है तो री से ऋषि और बड़ी ई से ईख लिखा है तो छोटा उ से उल्लू। मीन्स इन अक्षर के बाद आने वाले अक्षर बच्चों को यहाँ लिखने हैं। तो ये क्वेश्चन है फाइव मार्क्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन क्वेश्चन नंबर, अ से री लिखो। ये सेवन मार्क्स में क्योंकि टोटल सेवन अक्षर हैं तो यहाँ पे बच्चे पूरा अ से री तक लिखेंगे। तो nursery में बच्चों को Half Yearly में अ से री तक प्रॉपर पढ़ना और लिखना सिखाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये ओरल है, अ से अह तक मौखिक, मीन्स अ से अह तक बच्चों को ओरली बोलना है, पूरा एक्शन के साथ बच्चों को nursery में कराया जाता है। जैसे अ से अनार, बड़ा से आम, इस तरह से पोयम के थ्रू भी उन्हें अ से अह तक पढ़ाया जाता है। अब यहाँ पे अ से अह तक ओरल में आता है, रिटर्न में अ से लेके री तक ही आप कराएं, उसके आगे आगे का आप बाद में कराएं। अगर आपके बच्चे के स्कूल्स में अ से अह तक आ रहा है तो आप यही सारे क्वेश्चन अ से अह तक में भी दे सकते हैं। वैसे जनरली हिंदी जो है वो बच्चों को थोड़ी टफ पड़ती है, इसलिए रिटर्न में स्टार्टिंग में ज़्यादा नहीं कराते हैं। तो अ से अह तक बच्चे ओरल करेंगे, अ से री तक रिटर्न। और नेक्स्ट है कोई दो कविता सुनाओ। फाइव मार्क्स में कोई भी दो कविता बच्चों को आठ दस कविताएं याद कराई जाती हैं, तो उनमें से कोई भी वो एक्शन के साथ आपको सुनाएं। तो ये था nursery का हिंदी सैम्पल पेपर। इस तरह से आप भी अपने घर में सैम्पल पेपर प्रिपेयर करके बच्चों की प्रैक्टिस करा सकते हैं एग्ज़ाम के लिए। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल हो। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक का बटन हिट करना ना भूलें। और अगर आपको कुछ भी मुझसे कहना है, कोई क्वेरी है आपकी, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching my video. Bye bye.